Hello everyone, welcome to Trending Economics. तो आज का हमारा टॉपिक है विदेशी निवेश, जिसे इंग्लिश में Foreign Investment बोला जाता है। आइए अब हम समझते हैं कि विदेशी निवेश क्या होता है। तो देखिए, जब कोई देश अपने देश का विकास करना चाहता है लेकिन उस देश के पास पर्याप्त मात्रा में संसाधन नहीं है, संसाधन मतलब तकनीकी नहीं है, पैसे नहीं है इत्यादि, तो वह देश किसी दूसरे देश से इन संसाधनों को जुटाता है, मदद लेता है। तो ये देश विदेशों से धन दो तरह से जुटा सकता है, पैसे दो तरह से दूसरे देशों से ले सकता है। पहला तरीका है कर्ज, जिसे लोन कहते हैं। अब कर्ज में दिक्कत ये है कि हमें बहुत सारा ब्याज देना पड़ता है, उस देश के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। तो दूसरा तरीका है निवेश, जिसे इंग्लिश में इन्वेस्टमेंट कहते हैं। अब इन्वेस्टमेंट में हमें ब्याज नहीं देना होता है, शेयर देना होता है, भागीदारी देनी होती है। इसी को Foreign Investment बोला जाता है। I hope आप समझ गए होंगे।